Hello everyone, myself लखमी चंद from Mathematics Solution. मैं आपके साथ आज डिस्कस कर रहा हूँ Introduction to Technometry for Class 10th और इसमें आपकी जो लास्ट एक्साइज है, जिसमें आपकी आइडेंटिटिटी प्रूव हैं उसके लिए बहुत एजी और एक बहुती सिंपल ट्रिक बताना चाहता हूँ क्यांकि उससे mostly जो है बच्चे जो हैं डरते हैं कि यह एक्साइज नहीं होती है तो देखो मैंने आपको एक्जम्बल लिया है और आपको बहुत एजी ट्रेक है आप यह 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 सॉल वीजी ली, प्लीज टाइड दा कमेंट फॉर दिस और इस नेक्स देखो एक्साइन थीटा दी जाएद ओप्संस, कॉट थीटा, साइन थीटा और कॉस थीटा तो आपने इसमें देखो क्या करना है, साइन और कॉस में है तो आप जो है इसमें आपका root 3 upon 2 होता है, तो मैंने root 3 upon 2 लाज दिया इसका q और minus cos यह root 3 upon 2 अब इसको simplify करता हूं मैं, तो यह 2 से आपका cancel हो जाएगा 4, देखो यहां भी 8 आजाएगा तो आपका cancel हो जाएगा यहां भी 4 आएगा और 3 root 3, तो means 1 upon 2 minus 1 upon 4, that will be 1 upon 4 और यह आपका हो जाएगा 3 root 3 upon 4, 3 root 3 upon 4 मैंने simplify किया, देखो यह 3 root 3 हो जाएगा, यह आपका 8 हो जाएगा, 2 से cancel हो गया 4, minus root 3 upon 2 तो अब देखो इसको simplify करते हैं, तो यह 1 upon 4 और divided by तो मैं इसको into करके, इसका calcium भी आपका 4 हो गया then it will be root 3 upon 4, तो 4 upon root 3, so this will be 1 upon root 3, अब यहाँ से देखते हैं अब मैंने 30, जो आपने left input किया है, वही right में डालना है, इन में डालो, देखो यहाँ मैं 30 डालता हूँ मैं जान मुझ कि आंसर क्यों कि इसका यह है missly या नहीं डाला अभी आपको दिखाने के लिए, मैं यहाँ डालता हूँ तो यह मेरा root 3 है, but that is 1 upon root 3, यहाँ डालता हूँ आपका 30, then it will half, and this will be root 3 upon 2, if we put 30 here, then you will get 1 upon root 3, it means this option is correct अब आप next लेते हैं, अब देखो मैंने यहाँ भी 30 लिया, half ही डालता हूँ, वैसे आप 90 अरो लेते हैं, पर मैं यहाँ पर half ही ले रहा हूँ अभी आपको तो आपका half लिया, तो 1 minus, मैं ही solve कर रहा हूँ, 1 minus half, और आपका 1 plus half, तो यह आपका half हो जाएगा, और 3 upon 2, means half divided by 3 upon 2, यह आपका cancel out होगा, then it will be 1 upon 3, अब मैं value यहाँ डालता हूँ, आपने 30 डाली थी, check 30 की जो value है, वो आपकी होती है, 2 upon root 3, और minus, 10 30 की value होती है, 1 upon root 3, और इसका आप वो square करोगे, तो देखो आपका 2 minus 1, 1 upon root 3 का square, 1 upon 3, means this will be correct option, then check other option also, so write 2 upon 3, plus 1 upon root 3, that will be 3 upon root 3, so that will not be, that will be equal to 3, but not 1 upon root 3, put here, so root 30, 30 is a 2 here, and 30, it will be root 3, it means only this option is correct, your next question, sin a plus cos a, sin a minus cos a, sin a minus cos a upon this, अब 90 put करते हैं, तो देखो आप 90, sin 91, cos 90, 0, sin 91, cos 90, 0, यह आपका 1 minus 0, तो यह आपका 2 आ जाता है, अब यहाँ डालते हैं, तो यह आपका, यहाँ 90 डालता हूँ, यह आपका not defined, यहाँ 90 डालता हूँ, आपका 1, यहाँ पर 90 लालता हूँ, तो यह आपका, 1 plus 2, 1 upon 3, अब यहाँ 90 डालते हैं, तो यहाँ 91, 2 minus 1, 1, so that will be equal to 2, it means, this option will be correct, so you can try your exact questions, then write the comment, thank you, thank you for watching.